हेलो बच्चों, क्या हाल चाल, कैसे हैं आप लोग? अच्छे हैं तो अच्छे रहिए, स्वस्थ रहिए, पढ़ते रहिए। आइए स्टार्ट करते हैं business Statistics का फर्स्ट पेपर। फिर लाए हैं आपके लिए 40 क्वेश्चन का MCQ series. तो जल्दी से तैयार हो जाइए और इसे नोट भी कर लीजिएगा और उसे बार बार याद कर लीजिएगा, ठीक है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। और वीडियो को लाइक करने के साथ साथ शेयर करना भी ना भूलें। लाइक आप लोग नहीं करते हैं, कमेंट भी नहीं ज़्यादा करते हैं, तो आप लोग लाइक भी करिएगा, कमेंट भी करिएगा। आइए स्टार्ट करते हैं हम फर्स्ट क्वेश्चन। ध्यान दीजिएगा, <clears throat> first question में कह रहा है कि निम्न में सत्य है, निम्न में सही क्या है। पहला दे रहा है कि <clears throat> mode अर्थात बहुलक, मोड बराबर होता है 3m minus 2x bar. X bar माने माध्य, क्योंकि इसमें एक्स बार का सिंबल नहीं दिया है, मतलब जब माध्यिका में से 2x बार घटाया जाता है तो यह सही है मोड बराबर। या दूसरा दे रहा है कि मोड इक्वल टू होता है कि मीडियन प्लस मोड, ये सही है। या मोड इक्वल टू होता है 2 मीडियन माइनस 3 मीन, या मोड इक्वल टू होता है मीडियन प्लस मीन। क्योंकि इसमें कुछ प्लस माइनस का ऑप्शन गलत दिया गया है, लेकिन इसमें से सही ऑप्शन चारों में से क्या है, पहला है। ये वैकल्पिक सूत्र है मोड ज्ञात करने का कि मोड इक्वल टू अर्थात जेड इक्वल टू होता है, जेड इक्वल टू क्या होता है, जेड इक्वल टू होता है 3m minus 2x बार। ये सही सूत्र है, ठीक है ना। अर्थात क्या होता है, z equal to 3m minus 2x bar, ये सूत्र होता है, याद रखे रहिएगा हमेशा, ये सही है। तो ये ऑप्शन पहला सही है। दूसरा हमारा क्वेश्चन है कि यदि माध्यिका, ध्यान दीजिएगा, यदि माध्यिका 31 और समांतर माध्य 30 तो बहुलक अनुमानित मूल्य क्या होगा। तो ज्ञात कर लीजिएगा फार्मूले पे, z equal to 3m minus 2x bar, इस पर वैल्यू रख दीजिएगा। अब वैल्यू रखेंगे तो इसमें पहला ऑप्शन सही आएगा 27, ठीक है, अर्थात ऑप्शन ए सही है। नेक्स्ट हमारा तीसरा क्वेश्चन है सामान्य आवृत्ति बंटन में, सामान्य आवृत्ति बंटन में क्या होता है। पहला ऑप्शन, माध्य और माध्यिका एक ही बिंदु पर स्थित होते हैं, माध्यिका और भूयिष्ठक एक ही बिंदु पर स्थित होते हैं, भूयिष्ठक और औसत एक ही बिंदु पर स्थित होते हैं, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसमें से सही ऑप्शन है आपका दूसरा। क्या दूसरा ऑप्शन है कि माध्यिका और बहुलक एक ही बिंदु पर स्थित होते हैं। चौथा नंबर क्वेश्चन है हमारा कि एक महिला की सुंदरता निम्न प्रकार ज्ञात की जाती है। कैसे ज्ञात की जाती है? परिशुद्ध मापन से, सापेक्ष मापन से, परिशुद्ध और सापेक्ष दोनों मापन से, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो सही इसका ऑप्शन है चौथे का आपका ऑप्शन नंबर ए, परिशुद्ध मापन द्वारा, ठीक है।
पांचवा हमारा क्वेश्चन दिया गया है कि किसी समंक माला में बहुलक तथा माध्यिका क्रमशः इतना है तो माध्य कितना होगा। तो आप उसी वैकल्पिक सूत्र पर निकालिएगा कि z equal to क्या होता है, 3m - 2x बार फार्मूले पर रख लीजिएगा, इसको दाएं बाएं करके चेक कर लीजिएगा, आ जाएगा आपका। तो इसका पांचवें का आंसर मैं बता दे रहा हूं, आप निकालिएगा। ऑप्शन इसमें से बी ऑप्शन सही होगा, अर्थात 10 आएगा, ठीक है ना, चेक कर लीजिएगा। अगला आइए, एक अल्प असमिति आवर्त बंटन की स्थिति में कौन सा सत्य है? क्या सत्य है, ध्यान दीजिएगा। पहला है कि <clears throat> mean minus 3 median और मीन माइनस 3 मीडियन। दूसरा इसमें कह रहा है, सॉरी ये वाला तो ऑप्शन गलत दे रहा है, ये वाला ऑप्शन सही है, ये है कि 3 मीडियन माइनस 2 मोड, अर्थात mean minus 3 median minus 2 mode, एक ऑप्शन ये दिया गया है, टाइपिंग में मिस्टेक हुआ है। दूसरा है कि median minus 3 mode minus 2 mode mean, और तीसरा ऑप्शन दिया गया है कि मोड इक्वल टू होता है 3 मीडियन माइनस 2 एक्स बार, और चौथा ऑप्शन दिया गया है mode minus 3 m plus 2 median. तो ये चारों ऑप्शनों में से बी ऑप्शन सही है, बस यहाँ पे मोड इक्वल टू होगा, ठीक ना, मोड इक्वल टू 3 मीडियन। ये पीछे भी क्वेश्चन एक आया था, चेक कर लीजिएगा। तो ऑप्शन 3 सही होगा। ध्यान दीजिए 7 नंबर क्वेश्चन में ये कुछ डाटा दिया गया है, पूछ रहा है इसमें से बहुलक कौन होगा। तो आपको मैं बताया हूँ बहुलक मतलब क्या होता है कि जिसकी आवृत्ति सबसे अधिक बार आई हो, जो सब संख्या सबसे अधिक बार प्रयोग की गई हो वही हमारी क्या है, बहुलक है। तो इसमें ध्यान दीजिएगा 3 3 3 ये कई बार प्रयोग किया गया है, किया गया है ना, ये देखिए 3 सबसे अधिक संख्या कौन प्रयोग में आई है, 3, तो बहुलक क्या होगा इसमें 3 होगा, ऑप्शन सी सही है। अगला कह रहा है कि समांतर माध्य की गणना के लिए वर्गांतर होने चाहिए। ध्यान दीजिए समांतर माध्य की गणना के लिए वर्गांतर कौन से होने चाहिए, अपवर्जी, असमान, समान, सभी संभव। तो सभी संभव है, किसी भी टाइप का हो तो समांतर माध्य ज्ञात किया जा सकता है, ठीक है। 9 नंबर क्वेश्चन हमारा कह रहा है कि बहुलक है, बहुलक क्या है, माध्य की अधिकतम मूल्य, सबसे कम आवृत्ति वाला मूल्य, सबसे अधिक आवृत्ति वाला मूल्य, इनमें से कोई नहीं। तो सही ऑप्शन है सबसे अधिक आवृत्ति वाला मूल्य ही बहुलक होता है, तो ऑप्शन सी सही है। अगला क्वेश्चन है कि 15 संख्याओं का माध्य 15 पाया जाता है, यदि दो संख्याएं 18 और 12 निकाल दी जाए तो शेष संख्याओं का माध्य क्या होगा। तो इसे कैलकुलेट कर लीजिएगा, बहुत सिंपल है, कोई कठिन नहीं है, ठीक ना। तो 10 नंबर क्वेश्चन का इसमें आपका आंसर आएगा 15, मिला लीजिएगा, आप कैलकुलेट कर लीजिएगा, ठीक ना, 15 सी सही है। फिर अगला कह रहा है कि एक पेड़ पर लगे संतरों का औसत आकार निकालने हेतु सर्वाधिक उपयुक्त औसत कौन सा है। मान लीजिए एक पेड़ पर संतरा लगा हुआ है, उसका औसत आकार निकालने के लिए उपयुक्त किस माध्य का प्रयोग किया जाता है। तो ऑप्शन में दे रहा है बहुलक, माध्यिका, मीन माने माध्य, इनमें से कोई नहीं। तो सही ऑप्शन है बहुलक, बहुलक का ज्ञात किया जाता है, ठीक ना।
ठीक इसी तरह अगला क्वेश्चन है, <clears throat> द्वितीय चतुर्थक होता है। द्वितीय चतुर्थक को क्या कहा जाता है? माध्यिका कहा जाता है, क्योंकि यहाँ देखिए बता रहे हैं आपको, मीन मीडियन इक्वल टू होता है Q2 और Q2 equal to होता है D5 और D5 equal to होता है P50। ये चारों इक्वल होते हैं, ठीक ना, आप चेक कर लीजिएगा। तो सही ऑप्शन इसका क्या होगा? माध्यिका। अगला हमारा क्वेश्चन कह रहा है कि 25वां शतमक होता है। 25वां शतमक क्या होता है? तृतीय चतुर्थक। और अगला कह रहा है कि प्रथम चतुर्थक, द्वितीय शतमक, इनमें से कोई नहीं। तो सही ऑप्शन है प्रथम चतुर्थक ही 25वां शतमक होता है। आगे बढ़िए, कह रहा है एक श्रेणी में कितने चतुर्थकों की गणना की जाती है? तो आपको बता दें कंफर्म है कि 3 ही चतुर्थक की गणना की जाती है। कौन कौन सी? Q1 है, Q2 है और Q3 है। ये तीन चतुर्थक की गणना की जाती है। अगला है 15 नंबर क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा गणितीय माध्य नहीं है? ध्यान दीजिएगा, गणितीय माध्य ये तीनों है, गुणोत्तर माध्य, समांतर माध्य, हरात्मक। एक बहुलक ही एक ऐसा है, ये स्थिति माध्य, बहुलक और माध्यिका स्थिति माध्य होते हैं, याद रखे रहिएगा। तो भूइष्टक सही है, पहला ऑप्शन सही है। अगला है कि गुणोत्तर माध्य किस माला के अनंत पदों के गुणनफलों का मूल होता है? गुणोत्तर माध्य किस माला के अनंत पदों के गुणनफलों का योग होता है? तो ये 16 नंबर ऑप्शन में क्या दिया गया है? अनंत, अनिश्चित, निश्चित, इनमें से कोई नहीं। तो सही ऑप्शन है अनंत, ठीक है ना। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। 17 नंबर क्वेश्चन, प्रथम अपकिरण घात कहलाता है। प्रथम अपकिरण घात क्या कहलाता है? समांतर माध्य, माध्य विचलन, प्रमाप विचलन, चतुर्थक विचलन। तो इसमें से सही ऑप्शन है माध्य विचलन कहलाता है, मीन डिविएशन, ठीक है ना। फिर आगे बढ़िए, अगला कह रहा है चतुर्थक विचलन का 5 गुना बराबर होता है। ध्यान दीजिएगा, चतुर्थक विचलन का 5 गुना किसके बराबर होता है? माध्य विचलन के 5 गुना के बराबर, माध्य विचलन के 6 गुना के बराबर, ठीक ना, और चतुर्थक विचलन के 3 गुना के बराबर, इनमें से कोई नहीं। तो सही ऑप्शन है माध्य विचलन के 6 गुना के बराबर होता है। अगला क्वेश्चन कह रहा है अपकिरण का सबसे लोकप्रिय माध्य क्या है? अपकिरण का सबसे लोकप्रिय माध्य क्या होता है? प्रमाप विचलन, क्योंकि अपकिरण की मापों में बहुत सारी चीज़ें हैं जिसमें प्रमाप विचलन सबसे बेस्ट होता है, सबसे लोकप्रिय और पॉपुलर माध्य है, ठीक ना। अगला है 20 नंबर, यदि वेरिएंस 625 है तो प्रमाप विचलन होगा। ध्यान दीजिए 625 है, वेरिएंस 625 है, तो इसकल टू कितना होता है? 25। कितना हो जाएगा? 25। सही ऑप्शन क्या होगा इसमें? 25 होगा, ठीक है, सी ऑप्शन सही है।
21 नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि यदि समांतर माध्य से लिए गए विचलनों के वर्गों का योग होता है, समांतर माध्य से लिए गए विचलनों के वर्गों का योग किसके बराबर होता है? बराबर, अधिकतम, न्यूनतम, इनमें से कोई नहीं। तो सही ऑप्शन क्या होता है? न्यूनतम होता है। विचलनों के वर्गों का योग न्यूनतम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विचरण गुणांक की गणना की जाती है, अर्थात कोएफिशिएंट वेरिएंस की गणना किसकी सहायता से की जाती है? एसडी की सहायता से, मीन से, बोथ से, इनमें से कोई नहीं। तो बोथ मतलब एसडी की सहायता से भी की जाती है और मीन की सहायता से, अर्थात दोनों के माध्यम से वेरिएंस की गणना की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, लॉरेंज वक्र कर्ण रेखा के जितने समीप होता है उतना ही क्या होता है? सम होता है, विषम होता है, दोनों होता है, इनमें से कोई नहीं होता है। क्या होता है? सही ऑप्शन है दोनों, अर्थात सम और विषम दोनों होता है। 24 नंबर क्वेश्चन, अपकिरण किस श्रेणी के माध्य होते हैं? अपकिरण किस श्रेणी के? प्रथम, सेकंड, थर्ड और इनमें से कोई नहीं। तो बता दें इनमें से सही ऑप्शन है सेकंड, फैसिलिटी गलत टाइपिंग हो गया है कि अपकिरण किस श्रेणी के माध्य होते हैं, तो द्वितीय श्रेणी के माध्य होते हैं, ठीक ना। नेक्स्ट क्वेश्चन 25 नंबर, विचरण गुणांक अधिक होने पर श्रेणी मानी जाती है। विचरण गुणांक अधिक होने पर श्रेणी मानी जाती है, क्या श्रेणी मानी जाती है? 25 नंबर में अधिक सजातीय, अधिक संगत, अधिक अस्थिर, अधिक समरूप। तो इसमें से कौन सा ऑप्शन सही है? अधिक अस्थिर मानी जाती है, ऑप्शन सी हमारा सही है। नेक्स्ट 26 नंबर क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि यदि प्रसरण 144 है तो मानक विचलन क्या होगा? अर्थात प्रसरण अर्थात वेरिएंस हमारा 144 है तो इसकल टू कितना हो जाएगा? 12, अर्थात कौन सा ऑप्शन सही होगा? ए ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है विचरण मापांक मापता है। विचरण मापांक क्या मापता है? व्यवहार, निष्पादन, प्रतिदर्श, संगति, संगति मांगता है, अर्थात ऑप्शन डी हमारा सही है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। 28 नंबर क्वेश्चन कह रहा है, क्या कह रहा है कि यदि प्रमाप विचलन के विचार का प्रतिपादन किसने किया? ध्यान दीजिए, प्रमाप विचलन के विचार का प्रतिपादन कार्ल पियर्सन, बाउले, लॉरेंज, इनमें से कोई नहीं। तो सही ऑप्शन है इसमें से कार्ल पियर्सन ने किया था। ठीक है, 28 नंबर हो गया। अब 29 नंबर क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। 29 नंबर क्वेश्चन कह रहा है विषमता की व्याख्या में विवरण का प्रयोग किया जाता है। विषमता की व्याख्या में वितरण का प्रयोग किया जाता है, किस कार्यों के लिए किया जाता है? संगत, सम्मत के लिए, असम्मत के लिए, दोनों के लिए, इनमें से कोई नहीं। तो सही ऑप्शन है दोनों के लिए, अर्थात सम्मति और असम्मत दोनों के लिए किया जाता है। नेक्स्ट 30 नंबर क्वेश्चन कह रहा है कार्ल पियर्सन का विषमता गुणांक निम्नलिखित में से किसको ध्यान नहीं देता? कार्ल पियर्सन का जो विषमता गुणांक निम्न में से किसको ध्यान नहीं देता है? ध्यान दीजिएगा, किसको ध्यान नहीं देगा? माध्य को, भूयिष्ठक को, माध्यिका को, माध्य विचलन को। तो सही ऑप्शन है माध्य विचलन को ध्यान में इसमें नहीं रखा जाता, बाकी सबका तो ध्यान रखा जाता। आगे, बाउले का विषमता गुणांक किसको ध्यान नहीं देता? बाउले का विषमता गुणांक है ये किस चीज़ को ध्यान नहीं देता? चतुर्थक को, मीडियन को, देखिए ये भी गलत टाइपिंग हुआ है, इससे ध्यान न दीजिएगा, दोनों को, इनमें से कोई नहीं। तो सही ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं होगा।
ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कैली का विषमता गुणांक आधारित है। कैली का विषमता गुणांक किस पर आधारित होता है? शतमक पर, पंचमक पर, दशमक पर, चतुर्थक पर, शतमक पर होता है। याद रखे रहिएगा, ये सब मुझबानी क्वेश्चन याद रखने वाली चीज़ है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कह रहा है कि विषमता ऋणात्मक होती है जब, विषमता ऋणात्मक कब होती है? समांतर माध्य से भूयिष्ठक अधिक हो, समांतर माध्य से भूयिष्ठक कम हो, समांतर माध्य के बराबर बहुलक हो, इनमें से कोई नहीं। तो सही ऑप्शन है समांतर माध्य से बहुलक कम हो, ठीक ना, समांतर माध्य बहुलक से कम हो, ठीक ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि एक सममिति वितरण में विषमता का गुणांक होता है। एक सममिति वितरण में विषमता का गुणांक कैसे होता है? शून्य, धनात्मक, ऋणात्मक, इनमें से कोई नहीं। तो शून्य होता है, याद रखे रहिएगा, सममिति वितरण में विषमता गुणांक शून्य होता है। तो 35 नंबर क्वेश्चन हमारा कह रहा है कि द्वि बीमा चित्र भी कहलाते हैं। द्वि बीमा चित्र क्या कहलाते हैं? ध्यान दीजिएगा, क्षेत्र चित्र, आवृत आयत चित्र, आवृत बहुभुज, इनमें से कुछ कोई नहीं। तो सही ऑप्शन है कि इनमें से कोई नहीं कहलाते हैं, ऑप्शन नंबर डी सही होगा। अगला है सरल दंड चित्र बनाया जाता है। सरल दंड चित्र कैसे बनाया जाता है? समतल रूप में, क्षैतिज रूप में, समतल क्षैतिज दोनों रूप में, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो सही ऑप्शन सी है इसमें से, समतल व क्षैतिज रूप में, ठीक ना। थोड़ा टाइपिंग वगैरह देख लीजिएगा, इधर उधर हुआ है, सब जल्दीबाजी में बनाया बाबू, आप लोग एडजस्ट कर लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा अच्छे तरीके से, ठीक है। अगला नंबर 37 नंबर क्वेश्चन हमारा कह रहा है कि <clears throat> बहुगुणी दंड चित्र का अन्य नाम है। बहुगुणी दंड चित्र को अन्य किस नाम से जानते हैं? रेखा चित्र, सरल दंड चित्र, मिश्रित दंड चित्र, इनमें से कोई नहीं। तो सही ऑप्शन इसमें होगा, देखिएगा ये ऑप्शन सी है, मिश्रित दंड चित्र कहा जाता है। बहुगुणी मतलब बहुत गुणों वाला, तो उसे मिश्रित दंड चित्र कहा जाता है। 38 नंबर क्वेश्चन कह रहा है द्वि बीमा चित्र बनाते समय, द्वि बीमा चित्र बनाते समय किस चीज़ को ध्यान में रखा जाता है? केवल ऊंचाई पर ध्यान देते हैं, केवल चौड़ाई पर ध्यान देते हैं, ऊंचाई चौड़ाई मोटाई तीनों पर ध्यान देते हैं, और ऊंचाई और चौड़ाई दोनों पर ध्यान देते हैं। तो किस पर ध्यान दिया जाता है? तो सही ऑप्शन इसका डी होगा, अर्थात जब द्वि बीमा चित्र बनाते समय ऊंचाई और चौड़ाई को ही केवल ध्यान में रखा जाता है, लंबाई को नहीं, ठीक ना। अगला क्वेश्चन 39 नंबर क्वेश्चन कह रहा है ओजाइव वक्र खींचा जाता है के द्वारा। ओजाइव वक्र किसके द्वारा? समांतर माध्य के द्वारा, माध्यिका के द्वारा, संचयी आवृत्ति वितरण के द्वारा, इनमें से कोई नहीं। तो सही में से ओजाइव मतलब फ्रिक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन वाला जो कर्व है संचयी आवृत्ति वितरण की सहायता से बनाया जाता है, ठीक ना। तो ऑप्शन सी सही हो। और लास्ट क्वेश्चन हमारा है 40 क्वेश्चन कि ग्राफ द्वारा निम्न में से किसकी गणना की जाती है। ध्यान दीजिए, ग्राफ द्वारा किस चीज़ की हम गणना आसानी से कर सकते हैं? समांतर माध्यिका, गुणोत्तर माध्यिका, हरात्मक माध्यिका, माध्यिका का। तो सही ऑप्शन इसमें डी होगा, अर्थात ग्राफ के द्वारा केवल माध्यिका की गणना अच्छे ढंग से की जाती है। तो इस तरह ये 40 क्वेश्चनों का सीरीज आप लोगों का कंप्लीट हुआ। ये हमारा वीडियो कैसा लगा लाइक और कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताएंगे। और बाबू इसे बार बार मैं कह रहा हूँ नोट कर लीजिएगा, बार बार याद कर लीजिएगा, ताकि हो सकता है कि एग्जाम में कुछ क्वेश्चन इसमें से मिल जाए जो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होंगे। ठीक है, फिर नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्दी ही मिलते हैं, तब तक के लिए बाय।